Hello everyone, welcome to my channel, it's me Simran Sahni. तो क्लास ट्वेल्थ वालों, मैंने आपको कहा था कि वही पैरेलल क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए और कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए चैप्टर की थीम अगर तुम्हें पता होगी तो तुम आराम से जो है चैप्टर को समझा सकते हो, कोई भी आंसर कर सकते हो। तो चलो देखते हैं हम थीम बेस्ड क्वेश्चन, हर एक थीम थीम बताऊंगी, क्वेश्चन नहीं है, थीम बताती हूँ हर चैप्टर की फ्लेमिंगो बुक के। तो फ्लेमिंगो वाली वीडियो देखने के बाद विस्तास की थीम अलग है, विस्तास की एक वन शॉट अलग है, तो भैया उसमें से विस्तास की देख लें। और ना पता हो अगर आपको तो मैं करेक्टर स्केच भी भैया पच्चीस पच्चीस मिनट की वीडियो में मैंने आपको सभी इंग्लिश के चैप्टर के करेक्टर स्केच बता दिया, तो वहाँ से करेक्टर स्केच देख लीजिए ज़रूर से। एंड बचा हमारा पोइटिक डिवाइसेस, तो वो भी मैं कल पढ़ा चुकी हूँ, पोइटिक डिवाइसेस की वीडियो देख लो। और फिर बचती है टोन पोम की, तो वो भी पढ़ा दी है, जाके एक बार जाके एक बार चैनल को देखो तो सही, वहाँ पे आपकी tone, poetic devices, character sketch, theme सब मैंने अपलोड कर दिया है, so go and watch it.
चैनल पे
चलो भैया पढ़ते हैं हम अपनी थीम। तो सबसे पहले बात करते हैं हम अपनी लास्ट लेसन की थीम। तो लास्ट लेसन की थीम क्या है?
है लास्ट तो लास्ट
लेसन की थीम थीम हमें पता है लिंग्विस्टिक शॉविनिज्म है कि किस तरीके से एक कंट्री ने अपनी भाषा को दूसरी कंट्री के ऊपर जो है डोमिनेट करा। रिग्रेट की फीलिंग पूरे के पूरे आपके चैप्टर में चलती रहती है, लोग अपनी गलतियों को समझते हैं, ठीक है, ऐसी कुछ इसकी थीम है, ठीक है। The last lesson aims at showcasing the longing for your mother tongue. क्या है longing for your mother tongue? कि हमारी जो मातृभाषा है वो हमारे लिए कितनी ज़रूरी है, ये दिखाता है लास्ट लेसन। हमारा कल्चर हमारे लिए कितना ज़रूरी है वो दिखाता है लास्ट लेसन। और जब वो हमसे छिन जाए तो हम कैसा फील करते हैं। It tries to explain the pain. क्या दिखा रहा है लास्ट लेसन में, क्या हो रहा है ये एक्सप्लेन कर रहा है पेन को, सैडनेस को, ग्रीफ को, of all those who lost their lands, यानी कि वो लोग जिनसे उनका ज़मीन छिन जाती है, जिनसे उनका देश में रहने का फ्रीडम छिन जाता है, उनकी लैंग्वेज, कल्चर, आइडेंटिटी वॉर के बाद, यानी कि वॉर के बाद जब ऐसा कुछ उनके साथ होता है तो उन्हें कैसा फील होता है। The lesson further takes a step ahead in showing what impact a political situation of a country has on children, कि भाई कंट्री की पॉलिटिक्स जो चल रही है उसका बच्चों पे भी कितना इफेक्ट पड़ता है। Franz suddenly develop love and affection for his mother tongue. Franz जिसको पढ़ने लिखने का मन ही नहीं था, उसे फ्रेंच नहीं सीखनी थी, लिखता ही नहीं था वो फ्रेंच को, रोज प्रैक्टिस ही नहीं करता था, आज उसको अपनी भाषा से बहुत प्यार हो गया, अपने कल्चर से और अपने टीचर से भी। It explains that it is the behaviour. अब सबसे इंपॉर्टेंट थीम ये रही है, यहाँ जहाँ मैंने फिंगर रखे हैं, यहाँ इट से देखो आप, it explains that it is behaviour of a human. ये एक्सप्लेन कर रहा है हमारे को। देखो सबसे ज़्यादा समझ में क्या आया लास्ट लेसन में, आप मुझे बताओ लाइव चैट के अंदर दो वर्ड्स में बताओ क्या समझ में आया कि इंसान अपनी गलती समझता है तो उसे कैसा लगता है। It explains that it is behaviour of human to feel attach to something that he or she is about to lose, कि भाई जब भी हमसे कोई चीज़ छिनने वाली होती है तो तब हम उससे ज़्यादा अटैच हो जाते हैं, ठीक है। पहले हम जो है जैसे ना बहुत छुट्टी मार के हम स्कूल की खुश होते थे, जैसे ही ट्वेल्थ क्लास में आते तो रोज़ स्कूल जाने का मन करता है, यार आज के बाद तो कभी जाने को मिलेगा ही नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ जो है लास्ट लेसन से समझ सकते हो आप। And that same thing isn't given much importance, love and attention when is freely and readily available. तो ये it explain से लेके रेडिली अवेलेबल वाली लाइन को दो बार रीड कर लो। I will wait for all of you कि लास्ट लेसन में दिखाया गया जब कोई चीज़ हमारे पास होती है तो तब हम उसकी कदर नहीं करते, जब वो हमसे छिनने वाली होती है तब वो हमें सबसे प्यारी लगती है। चाहे फ्रांस के लिए उसके टीचर एम हैमिल थे या उसकी पढ़ाई लिखाई थी, सब चीज़ें एम हैमिल के लिए भी तब वो शायद कभी-कभी अपनी जो छुट्टी मार के जो है इधर उधर चल जाते थे, बच्चों को इधर उधर भेज दिया करते थे पढ़ाते समय, बट आज उन्हें अपनी वो सारी गलतियाँ रियलाइज होती है, सारे विलेजर्स को भी और हर लोगों को भी। समझ गए लास्ट लेसन की थीम पहले वॉर वाली है कि वॉर का इम्पैक्ट क्या पड़ता है नेशन पे। दूसरी थीम इसमें है कि लोगों का अपनी जो है कल्चर आइडेंटिटी के लिए कितना प्यार है होता है। एंड तीसरा है गलती जब लोगों को अपनी समझ में आती है, जब कोई चीज़ उनसे छिनती है तो वो कैसे फील करते हैं। इस बेसिस पे आपकी लास्ट लेसन की थीम चल रही है, ठीक है। नेक्स्ट आप नेक्स्ट थीम आती है लॉस्ट स्प्रिंग की।
पढ़ते हैं अब।
तो लॉस्ट स्प्रिंग की थीम तो आप समझ जाओ। लॉस्ट स्प्रिंग क्या होता है, लॉस्ट स्प्रिंग के टाइटल का मतलब क्या है, लॉस्ट मतलब खो जाना, स्प्रिंग मतलब क्या होता है, स्प्रिंग का मौसम, ये फरवरी मार्च वाला मौसम जब पेड़ों पे पौधे पत्ते खिल जाते हैं, तो एक जो है हर चीज़ के खिला खिला रहने का मौसम होता है स्प्रिंग। और बचपन जो होता है हमारी लाइफ का सबसे ऐसा अच्छा समय होता है जिसमें बच्चे खुश रहते हैं, खिले खिले रहते हैं। और ये जो बच्चे, हम ऐसे बच्चों के बारे में इस चैप्टर में पढ़े, साहिब एंड मुकेश, जिनसे उनका बचपन जो है छिन गया, वो अपने बचपन में खुल के जी ही नहीं पाए, उन्होंने अपने बचपन को बचपन में इंजॉय ही नहीं करा। तो ये है लॉस्ट स्प्रिंग कि उनकी लाइफ का जो मौसम था ना स्प्रिंग वाला, हमारी पूरी ज़िंदगी में, एक इंसान की ज़िंदगी में बचपन जो होता है ना हमारा, हमारे लिए स्प्रिंग की तरह होता है, ठीक है, कि सबसे अच्छा समय है। जैसे विंटर को डेथ कहा जाता है कि भैया आप कोई बहुत बूढ़ा हो जाता है, अप्रोचिंग डेथ होती है, तो कहते हैं ये तो भैया विंटर सीजन चल रहा है इनका। तो जैसे पोइटिक डिवाइसेस में हमने पढ़ा उसमें my mother eight sixty six में कि वो अपनी माँ के चेहरे को लेट विंटर के मून से कंपेयर करती हैं। क्यों? क्योंकि विंटर डेथ सिंबलाइज करता है और स्प्रिंग जो है वो लाइफ सिंबलाइज करता है। और आज इन बच्चों से इनका स्प्रिंग ही छिन चुका था, मुकेश से, साहिब से, बहुत सारे से। तो ये चैप्टर की मेन कंसर्न क्या है, पॉवर्टी सोशल ग्रुप्स के बीच में, और वो पॉवर्टी का बच्चों के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ता है ये है। They are caught in a never ending cycle of poverty and oppression. वो बच्चे क्या करें, वो जैसे उनके माता पिता जिस जो है पॉवर्टी की साइकिल में फंसे होते हैं वो भी फंस जाते हैं। The two stories that the author tells show the miserable condition of street kids who are pushed into servitude at a young age, who were pushed into child labour लिख देना at a young age rather than attending school. School attend करना चाहता था ना साहिब, नहीं बना उसके लिए। मुकेश कुछ काम करना चाहता है ड्रीम से, अभी तक तो बिल्कुल उसकी पूरी नहीं हो पाई। These people's miseries are made worse by society's prejudice. और ये जो लोगों की मिजरी होती है वो और बढ़ जाती है लोगों की वजह से, और कोई भी इनकी मदद नहीं करता है, ठीक है। अगले चैप्टर की थीम आती है हमारे डीप वाटर की, ठीक है। In the essay Deep Water, William Douglas talk about how he overcomes his fear of water with courage, hard work, determination, strong willpower, perseverance and intense desire to learn swimming. ये जो चार वर्ड मैंने इकट्ठे पढ़े हैं ऐसे ही नहीं पढ़े हैं, ये तुम्हें याद रखने हैं। कोई भी आपको डीप वाटर से रिलेटेड पैरेलल क्वेश्चन है, डायरी एंट्री क्वेश्चन है, कोई भी क्वेश्चन आए तो उसमें आपको बताना है कि डगलस ने उसमें क्या करा, उन्होंने अपना फियर ओवरकम करा था। करेज वर्ड मेंशन करना, हार्डवर्क वर्ड मेंशन करना, डिटर्मिनेशन करना, स्ट्रॉन्ग will power mention करना, परसिवियरेंस मेंशन करना, इंटेंस डिज़ायर टू लर्न, ये चार पांच वर्ड मेंशन करना, ये है इसकी थीम। ये हमें ये सिखा रहा है चैप्टर कि हमारे में करेज होना चाहिए, हमें हार्डवर्क करना चाहिए, हमें डिटरमाइंड होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग will power होनी चाहिए और इंटेंस डिज़ायर होनी चाहिए किसी भी चीज़ को लेकर। अगर कोई काम हमें ज़िंदगी में करना है तो वो पूरी शिद्दत से करना चाहिए। The most important point of this chapter is fear. और सबसे इंपॉर्टेंट थीम क्या है कि डर, डर से नहीं डरना है, डर को भगाना है। That fear and its victory over it, ठीक है। The writer experience further confirms that the where there is a will there is a way. तो उन्होंने जो पूरा चैप्टर है उसमें हमें जो एक कहावत है ना, where there is a there is a way, तो ये बिल्कुल हो गई है। जाओ आप करना चाहते हो बिल्कुल पक्के इरादे से तो वो रास्ते अपने आप बनते चले जाते हैं। जैसे जब उन्होंने कहा मुझे सीखनी ही है स्विमिंग, तो रास्ता अपने आप उनके लिए बनता चला गया, ठीक है। चलो सिंपल थीम कंप्लीट हो गई। अब आगे बढ़ते हैं हम रैट ट्रैप की थीम। तो रैट ट्रैप की थीम क्या है? The human beings are prone to fall into the trap of material benefit. Rat trap तो चल ही इस बेसिस पे रहा है पूरा चैप्टर कि जो हम ह्यूमन बींग्स होते हैं, हम मटीरियल जो ये झांसे होते हैं जो दुनिया के, इनमें हम फंस सकते हैं, ठीक है। हर कोई जो है पैसे के पीछे भागता रहता है, हर कोई लाइफ की जो है लग्जरीज के पीछे भागता रहता है और लाइफ को फुली इंजॉय नहीं कर पाता। It is human tendency to redeem oneself from dishonest way, और कई बार हम डिसऑनेस्टी करने लगते हैं। Hence the whole world is called a big rat trap which tends the people towards its materialistic benefits. अब आपको पहली तो थीम इसकी जो रैट ट्रैप की फिलोसफी है इसमें वो समझ लो, और दूसरी थीम इसकी क्या है, लोनलीनेस की, कि एट टाइम जो लोग होते हैं, जो ह्यूमन बींग्स होते हैं, वो अपनी लाइफ में एक टाइम पे बहुत लोनली फील करते हैं। It also highlights the theme like human loneliness. जो है, अ, एडला लोनली थी, उसके फादर लोनली फील किया करते थे, क्रॉफ्टर लोनली फील करता था, और even peddler rat trap seller उसकी भी कोई फैमिली नहीं थी, ना ही घर था। तो ये सब लोनली थीम है इनकी। Status, treatment meted out to have nots and callous attitude of society and government towards such peoples. दूसरा, जो गरीब लोग होते हैं जिनके पास नेसेसिटीज़ अफोर्ड करने का कोई ज़रिया ही नहीं है, लोग उनके साथ कैसा व्यवहार करते हैं। क्रॉफ्टर ने ही तो अच्छा व्यवहार करा। आपको बुक में बताया गया कि यूजुअली अगर वो किसी से जाके मदद मांगता था तो वो सार फेसेस, वो उसको सड़ी हुई शक्लें बना के भगा देते थे, बट क्रॉफ्टर एक पहला इंसान था जिसने उसकी मदद करी थी। आयरन मास्टर को भी जब पता चला वो गरीब है तो उन्होंने कहा तुझे तो मैं पुलिस में डलवा दूंगा, बट एडला थी जिसने उसकी दोबारा से मदद करी। तो यहाँ पे वो दिखाने और कैसे जो है कभी भी उन लोगों की हेल्प करने के लिए कुछ करा नहीं जाता बाय आवर सोसाइटी, तो ये चीज़ दिखाई जा रही है। One of the theme is that man is inherently good. सबसे बड़ी थीम क्या है, मेजर थीम ये है, इस पर मेजर लिख रही हूँ, ये तो ये भी थीम है, ये भी थीम है। पहले थीम हो गई फिलोसफी रैट ट्रैप वाली, दूसरी थीम है लो human loneliness, third and major theme ये है दैट जो मैन की गुडनेस होती है, एक इंसान इंसान ना दिल से अच्छा ही होता है। जब हम पैदा होते हैं हम अच्छा दिल लेके ही पैदा होते हैं, हम अच्छा ही इंसान बन के पैदा होते हैं। धीरे धीरे सोसाइटी में जो हम देखते हैं करते हैं, कभी कभी हम थोड़े ऐसे इंसान बन जाते हैं जैसे हम सोसाइटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बुरा कह सकते हो आप। और कभी कभी कुछ अगर हमारी अपब्रिंगिंग अच्छी हो और साथ ही के साथ में हमारा इन्वायरमेंट अच्छा हो, हमारी खुद की सोच अच्छी हो, तो हम एक बहुत ब्यूटीफुल इंसान भी बन जाते हैं। तो यहाँ पे थीम क्या चल रही है सबसे बड़ी कि एक इंसान का मन अच्छा होता है, सुंदर होता है, कभी कभी सामने वाला आके उसके मन की अच्छाई को जगा सकता है। जैसे एडला आई और एडला ने रैट ट्रैप सेलर के मन की अच्छाई को जगा दिया, उसने पैसे भी वापस कर दिए, माफ़ी भी मांगी, ठीक है। तो the man is inherently good by nature, the society and environment makes them bad, human goodness and kindness bring about the change in their attitude. कि अगर आप किसी से सामने वाले से अच्छे तरीके से डील करोगे तो शायद क्या पता उनके मन के अंदर की अच्छाई बाहर आ जाए, ठीक है। तो ये रीड कर सकते हो आप, ऐसे कुछ रट्टा नहीं मारना इनका, कोई लर्न नहीं करनी है आपको, ये थीम्स आपको समझनी है, ये चल रहा है चैप्टर में और ये कुछ लाइनें आप अपने एग्जाम में ऐड कर सकते हो, ठीक है जी। चलो अब पढ़ते हैं आगे हम अपनी इंडिगो की थीम।
अब देखते हैं।
इंडिगो की थीम, तो इंडिगो की मेन थीम क्या है अब ये समझना मुश्किल है, बट देखो मैंने बता दिया यहाँ पे। तो इंडिगो की मेन थीम क्या है, इंडिगो किस चैप्टर को लिखा किसने, it is by Louis Fischer, and ये समझाता है how effective leadership, कि अगर आपको एक अच्छा लीडर मिल जाए तो उससे आपकी लाइफ की प्रॉब्लम कैसे सॉल्व हो सकती है। जैसे महात्मा गांधी जी एक इफेक्टिव लीडर की तरह चंपारण में पहुंचे, उन्होंने पहले कहा कि इन फार्मर्स के मन में डर है, कोर्ट जाके फ़ायदा नहीं है। उन्होंने पहले उन, उनको लॉयर्स को भी डांटा कि आप इतनी मोटी फीस वसूल इनसे कर रहे हो। उन्होंने अपनी परवाह नहीं करी कि उन्हें जेल हो जाएगी, वो फार्मर्स के लिए वहाँ पे रहे और उनके लिए लड़ाई करी। फिर उन्होंने राजेंद्र प्रसाद और बाकी लॉयर्स को भी कहा कि आप भी इस मूवमेंट का हिस्सा बनो, एंड they readily जो है उन्होंने कंफर्म करा कि यस हम भी जो है आपके साथ इसका इस हिस्से में आपका आपका साथ देंगे हम इस में चंपारण पीजेंट्स की मदद करने के लिए। फिर वो 15% वाला जो इंडिगो प्लांटेशन वर्कर्स का जो पूरा का पूरा उन्होंने जाके कैसे समझा भैया कि जो पूरा का पूरा इंडिगो प्लांटेशन वर्कर्स का सिस्टम कैसे चलता है कि पूरा का पूरा जो खेत होता है उसके 15% हिस्से पे इंडिगो उगाते हैं सारे के सारे फार्मर्स, और वो इंडिगो जो 15% हिस्से में उगाई जाती है उसको एज अ रेंट वो जो है किसको दे दिया करते हैं, ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स को। ब्रिटिशर्स के पास अब उसके डिमांड जब खत्म हो जाती है तो वो क्या करते हैं, वो कॉन्ट्रैक्ट एंड कराने के पैसे लूटते हैं फार्मर्स से, और एट the end farmers जाते हैं गांधी जी के पास कि भाई इन्होंने जो पैसा हमारे से लूटा है वो आप वापस करो। तो गांधी जी उनकी बात को समझते हैं एंड इफेक्टिवली पूरे केस की स्टडी करते हैं, पूरा सब जो है वो एविडेंसेस लिखते हैं कि एक फार्मर के उसके साथ क्या हुआ क्या गलत हुआ, एंड then वो जाके जो है फाइनली क्या बनाते हैं, ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स के सामने जाके केस पूरा चलता है उनका, बाद में जीत भी हो जाती है फार्मर्स की, तो वो 25% के रिफंड पे भी मान जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो कहते हैं कि भैया इज्जत ज़्यादा मैटर करती है। तो उनकी जो दिमाग चला हर एक टाइम पे वो आपको देखना है। और कल्चरल जो चेंजेस उन्होंने जो वहाँ पे हेल्प करी, वहाँ पे वॉशरूम्स बनवाए, वहाँ पे स्कूल खुलवाए, वहाँ पे दवाइयाँ भिजवाई, तो वो ये एक इफेक्टिव लीडर ही काम कर सकता है। ये नहीं कि भाई चले गए वहाँ से उनकी मदद करके फिर उनकी और मदद करी। तो गांधी जी के थ्रू हमें यहाँ इस चैप्टर की थीम ये है that effective leadership कैसे आपकी लाइफ में अच्छा जो है चेंज लेकर आ सकती है। एंड आप रीड करो इसे, is how effective leadership can overcome any problem as shown by Mahatma Gandhi in securing justice for the oppressed in Champaran through convincing arguments and negotiation. तो गांधी जी ने वो सब कैसे करा, कहीं ना कहीं नेगोशिएट करा उन्होंने, कहीं ना कहीं उन्होंने आर्ग्यू करा एंड फाइनली वो चंपारण पीजेंट्स को जीत दिला देते हैं। ठीक है, अगला पढ़ते हैं अब हम। अगली थीम आती है हमारी पोएट्स एंड पैनकेक्स की थीम क्या चल रही है। इस चैप्टर की थीम को रीड करते हैं तो the poets and pancakes जो है fondly remembers the glorious Gemini studio. तो पोएट्स एंड पैनकेक में सिर्फ और सिर्फ जेमिनाई स्टूडियो के बारे में बताया जा रहा है, जो हब था हर एक एक्टिविटी का for the people associated with film. फिल्मी दुनिया के लोगों की बातें बताई गई हैं इसमें। It is a sarcastic and humorous depiction of the various people who visited the place. तो सरकास्टिक हो जाते हैं कहीं ना कहीं पे हमारे प-, जो है राइटर, जैसे उन्होंने ऑफिस बॉय के लिए बोला और जो है जैसे उन्होंने लॉयर के लिए कहा था, लीगल एडवाइजर के लिए कि उसने कैसे करियर खत्म कर दिया था उस एक्ट्रेस का। तो कहीं ना कहीं सरकास्टिक टोन में आ जाते, कई बार बहुत हंसी दिलाते हैं। ऑफिस बॉय का किस्सा जो उन्होंने सुनाया था, कितनी हंसी आती है। तो हंसी मजाक करते हुए, सरकाजम करते हुए, सरकास्टिक होकर उन्होंने पूरा का पूरा चैप्टर बनाया है। The extract is a autobiographical in nature, autobiographical nature है इस एक्सट्रैक्ट का, और इस एक्सट्रैक्ट में उन्होंने बहुत अलग तरीके से जो है हमारे को पूरा का पूरा फिल्मी दुनिया को समझाया है। The entire extract, ये पूरा चैप्टर जो है वो क्या है, वो हमारे को पोर्ट्रे करता है अलग-अलग लोगों को। ठीक है, इसकी थीम क्या चल रही है, ह्यूमन बींग्स के बारे में बता रखा है, ह्यूमन सिचुएशंस के बारे में बता रखा है, और ह्यूमन बींग्स उन सिचुएशंस में कैसे रिएक्ट करते हैं वो बता रखा है हमारे को। ठीक है, अब आते हैं अगले पो-, अगले चैप्टर की थीम पे जो है इंटरव्यूज। इंटरव्यू के में क्या पढ़ाया गया आपको ये चैप्टर, तो interview is based on the backdrop of journalism and the art of interview. तो इसमें journalism and art of interview की थीम पे हम चल रहे हैं। What opinions do people have about interview, इसमें हम पढ़ेंगे जो इंटरव्यू आज के समय पे हम हर न्यूज़ चलते हैं, हम न्यूज़ पे बहुत सारे इंटरव्यूज़ देखते हैं बहुत जगहों पे, तो उसका कितना पॉजिटिव इम्पैक्ट होता है, कितना नेगेटिव इम्पैक्ट होता है, and different personalities around the globe क्या एक्सपीरियंस करती है ड्यूरिंग इंटरव्यू। यही है इंटरव्यू की थीम सिंपल से। ठीक है, अब चलते हैं लास्ट थीम पे, फ्लेमिंगो बुक की, जो सबसे इंपॉर्टेंट थीम है आपके इस चैप्टर में से। थीम तो इसी की सबसे ज़्यादा लिखने को आ सकती है, किसी भी लैंग्वेज में पूछी जा सकती है, वो है आपकी जो है गोइंग प्लेसेस की थीम। तो the main gist of the lesson revolves around the protagonist Sophie. तो सोफी के अराउंड ये पूरा चैप्टर मूव कर रहा है, who is in her adolescence fantasies. तो ये ना फैंटेसीज कर रही है, इसके दिमाग में, she is a teenager, ठीक है, इसका स्कूल एंड होने वाला है और ये दिमाग में बहुत फैंटेसी बना रही है, अपने डे ड्रीम करती है about an Irish football player, ठीक है, Danny Casey. Their family is not well off, बहुत अमीर नहीं है उसकी family, and they know all about harsh realities of life. तो भाई उसकी फैमिली तो ग्राउंड रियलिटी जानती है कि भाई दुनिया कितनी जो है कहीं ना कहीं क्रूअल है, कितनी कितना कुछ करना पड़ता है पैसे कमाने के लिए, उन्हें सब पता है, and how to cope with it.
और वो उस सब के साथ जी रहे हैं। बट सोफी जो है वो सब समझना नहीं चाहती है और कॉन्स्टेंटली वो नई नई स्टोरीज अपने दिमाग में बना रही है जिससे वो अपनी लाइफ से भाग पाए, ठीक है। तो ये जो है सेंट्रल थीम चल रही है हमारे सोफी वाले चैप्टर की, ठीक है जी। तो हार्श रियलिटीज़ की लाइफ से जिस तरीके से सोफी भाग रही है वो इसकी थीम है। तो विद this guys flamingo की थीम कंप्लीट हो गई है। अब हम विस्तास की थीम भी देख लेंगे।